इस वीडियो में हम लोग दसवीं कक्षा के हिंदी के सातवें चैप्टर, जिसके शीर्षक का नाम है परंपरा का मूल्यांकन। तो आज हम लोग इसी चैप्टर से संबंधित जितने सारे भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि आपके बुक में दिए हुए हैं, उन सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन को एक एक करके बारी बारी से देखेंगे और उन सारे क्वेश्चन का उत्तर भी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। हम आपको बता दें कि यह जो चैप्टर सातवां चैप्टर है, इसके पहले के छः चैप्टर हम आपको ऑलरेडी कंप्लीट करा चुके हैं इसी चैनल पे। तो यदि आप उन छः चैप्टर को अभी तक नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी हम आपको उन सारे वीडियो का लिंक दे देंगे, तो वहां से जाकर के भी आप पिछले सारे चैप्टर को देख सकते हैं। तो चलिए आज हम आपको शुरू करते हैं परंपरा का मूल्यांकन। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अभी तक नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं परंपरा का मूल्यांकन। तो परंपरा के मूल्यांकन में सबसे पहले हम लोग देखेंगे लेखक का परिचय, मतलब इस चैप्टर के लेखक कौन है, इनका जन्म कब हुआ, इनकी मृत्यु कब हुई, इनकी प्रमुख रचना कौन-कौन सी है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम आपको बता दें कि जो यह चैप्टर है जिसका नाम है परंपरा का मूल्यांकन, तो इस चैप्टर के लेखक हैं डॉक्टर रामविलास शर्मा। क्या है? डॉक्टर रामविलास शर्मा। ध्यान रखिएगा, हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है चैप्टर और राइटर का नाम, तो आप ध्यान में रखिएगा कि परंपरा का मूल्यांकन चैप्टर के जो कहानीकार हैं, जो लेखक हैं, उनका क्या नाम है? डॉक्टर रामविलास शर्मा। चलिए तो डॉक्टर रामविलास शर्मा के बारे में हम आपको कुछ जानकारी देते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि जो डॉक्टर रामविलास शर्मा हैं, इनका जन्म उन्नाव, जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है, तो उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव उच्च गांव सानी में 10 अक्टूबर 1912 ईस्वी को हुआ था। मतलब रामविलास शर्मा का जन्म 10 अक्टूबर 1912 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव उच्च गांव में हुआ था। उनकी अन्य प्रमुख रचनाओं के बारे में अगर हम बात करें तो उनकी अन्य प्रमुख रचना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल और हिंदी आलोचना, भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रेमचंद्र और उनका युग, भाषा और समाज, महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण, भारत की भाषा समस्या, नई कविता और अस्तित्ववाद, भारत में अंग्रेजी राज और मार्क्सवाद और भारत के प्राचीन भाषा परिवार और हिंदी, विराम चिन्ह, बड़े भाई। तो यह जितनी सारे भी यहाँ पर रचनाएं आप देख रहे हैं, यह सारी रचनाएं डॉक्टर रामविलास शर्मा की ही हैं और डॉक्टर रामविलास शर्मा की यह प्रमुख रचनाओं में से आती है। चलिए इसके आगे हम लोग देखेंगे, उन्हें निराला की साहित्य साधना पुरस्कार पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हो चुका है।
किस चीज पर उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? तो निराला की साहित्य साधना पर उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। ध्यान रखिएगा, आपके परीक्षा में पूछ सकता है कि डॉक्टर रामविलास शर्मा जो कि परंपरा के मूल्यांकन चैप्टर के लेखक हैं, उनको किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो सबसे पहले आपको बताना है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार से। यदि पूछा जाता है कि किस चीज़ के लिए उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया, तो निराला की साहित्य साधना के लिए उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। अब हम लोग देखते हैं कि उनकी मृत्यु कब हुई, तो उनका मृत्यु 30 मई 2000 ईस्वी को दिल्ली में हुआ। 30 मई 2000 ईस्वी को दिल्ली में हुआ। ध्यान रखिएगा, जन्म हुआ था 10 अक्टूबर 1912 ईस्वी को और मृत्यु हो गई 30 मई 2000 ईस्वी को। तो हम आपको लेखक के बारे में कुछ जानकारी थी जो हम आपको बता दिए, जो कि इस चैप्टर में इम्पोर्टेंट पार्ट है। चलिए इसके बाद हम लोग देखेंगे कहानी का सारांश, कि यह कहानी जो है इसका शॉर्टकट में कहानी का सारांश कहने का मतलब हुआ कि कहानी को यहाँ पर शॉर्ट में लिखना है। एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है कहानी का सारांश, इसलिए आप इस पोर्शन को थोड़ा ध्यान से अच्छे से समझिएगा। चलिए तो कहानी का सारांश हम लोग देखेंगे। जो लोग साहित्य में युग परिवर्तन करना चाहते हैं वो लकीर के फकीर नहीं हैं, और जो रूढ़ियां तोड़कर क्रांतिकारी साहित्य रचना चाहते हैं उनके लिए साहित्य परंपरा का ज्ञान सबसे ज़्यादा आवश्यक है। जो लोग समाज में बुनियादी परिवर्तन करके वर्गहीन शोषण मुक्त समाज की रचना करना चाहते हैं वे अपने सिद्धांतों को ऐतिहासिक भौतिकवाद के नाम से पुकारते हैं। ठीक है, वे अपने सिद्धांतों को ऐतिहासिक भौतिकवाद के नाम से पुकारते हैं। प्रगतिशील आलोचना किन्हीं अमूर्त सिद्धांतों का संकलन नहीं है, वह साहित्य की परंपरा का मूर्त ज्ञान है। हम आपको अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि आपको हम बहुत ही सरल भाषा में इस चैप्टर को समझाएं। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं। यह ज्ञात उतना ही विकासमान है जितना साहित्य की परंपरा। साहित्य की परंपरा का मूल्यांकन करते हुए सबसे पहले हम उस साहित्य का मूल निर्धारित करते हैं जो शोषक वर्गों के विरुद्ध श्रमिक जनता के हितों को प्रतिबिंबित करता है। साहित्य में मनुष्य की बहुत सी आदम भावनाएं प्रतिफलित होती है जो उसे प्रतिमार्थ से जोड़ती है। उसमें मनुष्य का इंद्रिय बोध, उसकी भावना भी व्यजित होती है। साहित्य का यह पक्ष अपेक्षाकृत अस्थायी होता है। ठीक है, साहित्य का यह पक्ष अपेक्षाकृत अस्थायी होता है। चलिए आगे हम लोग देखेंगे कि साहित्य के निर्माण में प्रतिभाशाली मनुष्यों की भूमिका निर्णायक है। इसका अर्थ यह है इसका यह अर्थ नहीं कि ये मनुष्य जो करते हैं वह सब अच्छा ही अच्छा होता है या उनके श्रेष्ठ कृतित्व में दोष नहीं होते। कला का पूर्णतः निर्दोष होना भी एक दोष है। साहित्य के मूल्य राजनीतिक मूल्यों की अपेक्षा अधिक स्थायी है। अंग्रेज कवि टेनिसन ने लैटिन कवि वर्जिल पर एक बड़ा अच्छी कविता लिखी थी। उसमें उन्होंने कहा कि रोमन साम्राज्य का वैभव समाप्त हो गया, पर वर्जिल के काव्य सागर की ध्वनि तरंगे हमें आज भी सुनाई देती है और हृदय को आनंद विह्वल कर देती है। यह कहते हैं कि जब ब्रिटिश साम्राज्य का कोई नामलेवा और पानी देने वाला न रह जाएगा, तब शेक्सपियर, मिल्टन और शैली विश्व संस्कृति के आकाश में वैसे ही जगमगाते नजर आएंगे जैसे पहले, और उनके प्रकाश पहले की अपेक्षा करोड़ों नई आंखें देखेंगी। अब इस लाइन को यहाँ पर ध्यान से समझिएगा कि जब ब्रिटिश साम्राज्य का कोई नाम लेवा और पानी देने वाला न रह जाएगा, कहने का मतलब हुआ कि जब ब्रिटिश साम्राज्य मतलब अंग्रेजों के शासनकाल का कोई भी नाम लेने वाला भी नहीं रह जाएगा, कोई उसे पानी देने वाला भी नहीं रह जाएगा, तब शेक्सपियर, मिल्टन और शैली विश्व संस्कृति के आकाश में वैसे ही जगमगाते नजर आएंगे जैसे पहले, और उनके प्रकाश पहले की अपेक्षा करोड़ों नई आंखें देखती होंगी या फिर देखेंगी। चलिए आगे हम लोग देखेंगे कि संसार का कोई भी देश बहुजातीय राष्ट्र की हैसियत से इतिहास को ध्यान में रखे तो भारत का मुकाबला नहीं कर सकता। यहाँ राष्ट्रीयता एक जाति द्वारा दूसरी जातियों पर राजनीतिक प्रभुत्व कायम रख के स्थापित नहीं हुई, वह मुख्यतः संस्कृति और इतिहास की देन है। यह संस्कृति के निर्माण में इस देश के कवियों का सर्वोच्च स्थान है। इस देश की संस्कृति से रामायण और महाभारत को अलग कर दे तो भारतीय साहित्य की आंतरिक एकता टूट जाएगी। किसी भी बहुजातीय राष्ट्र की सामाजिक विकास में कवियों की ऐसी निर्णायक भूमिका नहीं रही जैसे इस देश में व्यास और वाल्मीकि की। ठीक है, यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि बहुजातीय राष्ट्र की सामाजिक विकास में कवियों की ऐसी निर्णायक भूमिका नहीं रही है जैसे इस देश में व्यास और वाल्मीकि की भूमिका रही, वैसी भूमिका इस देश में कवियों की अभी तक नहीं रही है। चलिए आगे हम लोग देखेंगे, समाजवाद हमारी राष्ट्रीय आवश्यकता है। पूंजीवादी व्यवस्था में शक्ति का इतना अपव्यय होता है कि उसका कोई हिसाब नहीं है। देश की साधनों का सबसे अच्छा उपयोग समाजवादी व्यवस्था कायम करने के बाद पहले की अपेक्षा कहीं ज़्यादा शक्तिशाली हो गए हैं और उनकी प्रगति की रफ्तार किसी भी पूंजीवादी देश की अपेक्षा तेज है। साहित्य की परंपरा का पूर्ण ज्ञान समाजवादी व्यवस्था में ही संभव है। समाजवादी संस्कृति पुरानी संस्कृति से नाता नहीं तोड़ती, वह उसे आत्मसात करके आगे बढ़ती है।
अभी हमारे निरक्षर निर्धन जनता नए और पुराने साहित्य की महान उपलब्धियों के ज्ञान से वंचित है। जब वह साक्षर होगी, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जनता की बात किया जा रहा है कि जब वह साक्षर होगी, साहित्य पढ़ने का उसे अवकाश होगा, सुविधा होगी, तब व्यास और वाल्मीकि के करोड़ों नए पाठक होंगे, तब मानव संस्कृति की विशद धारा में भारतीय साहित्य की गौरवशाली परंपरा का नवीन योगदान होगा। यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि अभी जो निर्धन जनता है वह नए और पुराने साहित्य की महान उपलब्धियों के ज्ञान से वंचित हैं, और जब वह साक्षर होगी, मतलब जब उनके पास ज्ञान आ जाएगा, साहित्य पढ़ने का उसे अवकाश होगा, सुविधा होगी, तब वह व्यास और वाल्मीकि के करोड़ों नए पाठक होंगे, तब मानव संस्कृति की विशद धारा में भारतीय साहित्य की गौरवशाली परंपरा का नवीन योगदान होगा। ठीक है, तो यही आपका इस चैप्टर का सारांश था, जो आपके बुक में दिया हुआ है उसका शॉर्ट फॉर्म यही था। तो इसे आप ध्यान से समझिएगा, यह एग्जाम में आपका हमेशा पूछा जाता है। चलिए इसके आगे अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन आंसर जो कि आपके बुक में दिया गया है। चलिए तो हम लोग अब देखेंगे अध्याय सात के क्वेश्चन आंसर, मतलब परंपरा का मूल्यांकन जो यहाँ पर निबंध है, इसका क्वेश्चन आंसर देखेंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर पहला कह रहा है कि परंपरा का ज्ञान किनके लिए सबसे ज्यादा आवश्यक है और क्यों। ध्यान रखिएगा, परंपरा का ज्ञान किनके लिए सबसे ज्यादा आवश्यक है और क्यों। तो इसका जवाब होगा, जो लोग साहित्य में युग परिवर्तन करना चाहते हैं, क्रांतिकारी साहित्य रचना चाहते हैं, उनके लिए साहित्य की परंपरा का ज्ञान आवश्यक है, क्योंकि साहित्य की परंपरा से प्रगतिशील आलोचना का ज्ञान होता है, जिससे साहित्य की धारा को मोड़कर नए प्रगतिशील साहित्य का निर्माण किया जा सकता है। फिर से आप इसे समझिएगा, ध्यान से समझिएगा कि जो लोग साहित्य में युग परिवर्तन करना चाहते हैं, ऐसा नहीं कि युग परिवर्तन करना चाहते हैं, जो लोग साहित्य में युग परिवर्तन करना चाहते हैं, क्रांतिकारी साहित्य रचना चाहते हैं, उनके लिए साहित्य की परंपरा का ज्ञान आवश्यक है, क्योंकि साहित्य की परंपरा से प्रगतिशील आलोचना का ज्ञान होता है, जिससे साहित्य की धारा को मोड़कर नए प्रगतिशील साहित्य का निर्माण किया जा सकता है। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला हो गया। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर दूसरा, परंपरा के मूल्यांकन में साहित्य की वर्गीय आधार का विवेक लेखक क्यों महत्वपूर्ण मानता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दूसरा कह रहा है कि परंपरा के मूल्यांकन में साहित्य के वर्गीय आधार का विवेक लेखक क्यों महत्वपूर्ण मानता है? चलिए तो इसका जवाब होगा कि साहित्य की परंपरा का मूल्यांकन करते हुए सबसे पहले हम उस साहित्य का मूल्य निर्धारित करते हैं जो शोषक वर्गों के विरुद्ध श्रमिक जनता के हितों को प्रतिबिंबित करता है। उसके साथ हम उस साहित्य पर ध्यान देते हैं जिसकी रचना का आधार शोषित जनता श्रम है। ठीक है, हम उस साहित्य पर ज़्यादा ध्यान देते हैं जिसकी रचना का आधार शोषित जनता श्रम है और यह देखने का प्रयत्न करते हैं कि वह वर्तमान काल में जनता के लिए कहाँ तक उपयोगी है और इसका उपयोग किस तरह हो सकता है। ठीक है, बीच वाले लाइन से आप ध्यान से समझिएगा कि हम लोग साहित्य पर ध्यान देते हैं जिसकी रचना आधार शोषित जनता श्रम है। कहने का मतलब यहाँ पर लेखक कह रहे हैं कि हम लोग वैसे साहित्य पर ध्यान देते हैं जिसमें जनता शोषित श्रम के रूप में होती है और यह देखने का प्रयत्न करते हैं कि वर्तमान काल में जनता के लिए कहाँ तक उपयोगी है, जिसका उपयोग किस तरह हो सकता है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा अब हम लोग देखेंगे, साहित्य का कौन सा पक्ष अपेक्षाकृत अस्थायी होना है, इस संबंध में लेखक की राय स्पष्ट करें। साहित्य का कौन सा पक्ष अपेक्षाकृत अस्थायी होना है, इस संबंध में लेखक की राय स्पष्ट करें। तो देखिए, इसका उत्तर होगा कि साहित्य मनुष्य के संपूर्ण जीवन से संबद्ध है। आर्थिक जीवन के अलावा मनुष्य एक प्राणी के रूप में भी अपना जीवन बिताता है। साहित्य में उसकी बहुत सी आदिम भावनाएं प्रतिफलित होती है जो उसे प्राणी मात्र से जोड़ती है। साहित्य में, समझिएगा ध्यान से, साहित्य में उसकी बहुत सी आदिम भावनाएं प्रतिफलित होती है। आदिम मतलब पुरानी भावनाएं प्रतिफलित होती है जो उसे प्राणी मात्र से जोड़ती है। इस बात को बार बार कहने से कोई हानि नहीं है कि साहित्य विचारधारा मात्र नहीं है, इसमें मनुष्य का इंद्रिय बोध, इसकी भावनाएं भी व्यजित होती है। साहित्य का यह पक्ष अपेक्षाकृत अस्थायी होता है। ठीक है, साहित्य का यह पक्ष अपेक्षाकृत अस्थायी होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा हम लोग देखेंगे, साहित्य में विकास की प्रक्रिया उसी तरह संपन्न नहीं होती जैसे समाज में। लेखक का आशय क्या है, इसी को स्पष्ट करना है। तो चलिए इसका उत्तर हम लोग जानते हैं कि लेखक कहते हैं कि साहित्य में विकास प्रक्रिया सामाजिक विकास क्रम की तरह नहीं होती है। सामाजिक विकास क्रम में पूंजीवादी सभ्यता और समाजवादी सभ्यता में तुलना किया जा सकता है और एक दूसरे को श्रेष्ठ एवं अधिक प्रगतिशील कहा जा सकता है, लेकिन साहित्य के विकास में इस तरह की बात नहीं है। यह बात नहीं है कि सामंती समाज के कवि की अपेक्षा पूंजीवादी समाज का कवि श्रेष्ठ है। ध्यान रखिएगा, यह आवश्यक नहीं है कि सामंती समाज के कवि की अपेक्षा पूंजीवाद समाज का कवि श्रेष्ठ है। कवि अपने अपने पूर्ववर्ती कवियों की रचनाओं का मनन करते हैं, लेकिन अनुकरण नहीं करके स्वयं नई परंपराओं को जन्म देते हैं।
औद्योगिक उत्पादन और कलात्मक सौंदर्य ज्यों का त्यों नहीं बना रहता। अमेरिका ने एटम बम बनाया, रूस ने भी बनाया, पर शेक्सपियर के नाटकों जैसे चीज़ों का उत्पादन दोबारा इंग्लैंड में भी नहीं हुआ। अतः साहित्य और समाज के विकास क्रम में समानता नहीं हो सकती। देखिए, यहाँ पर लेखक कहते हैं कि औद्योगिक उत्पादन और कलात्मक सौंदर्यों ज्यों का त्यों नहीं बना रहता। ध्यान से समझिएगा, अमेरिका में एटम बम बनाया, ठीक है, अमेरिका ने एटम बम बनाया, रूस ने भी बनाया, पर शेक्सपियर के नाटकों जैसे चीज का उत्पादन दोबारा इंग्लैंड में नहीं हुआ। ठीक है, जब अमेरिका ने एटम बम बनाया तो उसके देख करके रूस ने भी बनाया, लेकिन जो शेक्सपियर का नाटक था, जो शेक्सपियर कर गए, उस चीज का दोबारा उत्पादन इंग्लैंड नहीं कर पाया। अतः साहित्य और समाज के विकास क्रम में समानता नहीं हो सकती। चलिए, क्वेश्चन नंबर चार आपका यही कह रहा था। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर पाँच से अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो आप अगला वीडियो जरूर देखिएगा, वहां से हम आपको क्वेश्चन नंबर पाँच से आगे जितने सारे भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं उन सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम आपको बताएंगे। तो चलिए, यदि वीडियो अच्छा लगा हो, कुछ मदद मिला हो इस वीडियो से, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।